MEA का <clears throat> बहुत घोर आपत्तिजनक बयान है। इस बयान में एमईए ने कहा कि एक व्यक्ति और यूएस गवर्नमेंट के बीच में ये मामला है। ये बहुत आपत्तिजनक है। हमारे लिए, हमारे सरकार के लिए क्या ये पर्सनल मैटर बन जाता है जब एविडेंस के साथ यूएस कोर्ट ने बताया है कि हमारे यहाँ की सरकारें, सरकारी कर्मचारियों, ब्यूरोक्रेट्स इसमें इन्वॉल्व है। तो ये तो करप्शन एक्ट हमारे देश का जो कानून है उसके बिल्कुल खिलाफ है। तो एमईए क्लीन चिट कैसे दे रहा है कि ये प्राइवेट एंटिटी और यूएस गवर्नमेंट का है, जबकि हमारे देश की ऑफिशियल्स इसमें ब्राइब टेकिंग के आरोप में उसकी जांच होना चाहिए। इसलिए बहुत ही आपत्तिजनक है और एक प्रकार एमईए सरकार की इस नीति को दोहराने की प्रयास कर रहे हैं कि ये क्या है इसमें, ये तो पर्सनल मामला है। अरे आपकी सरकार की, आपकी सरकारें इन्वॉल्व हैं, आपकी ऑफिशियल्स इन्वॉल्व हैं। किसने घूस लिया, किसने ब्राइब्स ली, कैसे आपका सेंट्रल सोलर कॉरपोरेशन ने ऐसे परचेस अग्रीमेंट्स को बनाया? ये तो सरकार को जांच करनी चाहिए, सरकार पर इस पर बहस करवाना चाहिए पार्लियामेंट में। तो ये पूरे तौर पर एक कवर अप है और एमईए का ये बयान उस कवर अप को दोबारा दर्शाती है। एमईए का <clears throat> बहुत घोर आपत्तिजनक बयान है। इस बयान में एमईए ने कहा कि एक व्यक्ति और यूएस गवर्नमेंट के बीच में ये मामला है। ये बहुत आपत्तिजनक है। हमारे लिए, हमारे सरकार के लिए क्या ये पर्सनल मैटर बन जाता है जब एविडेंस के साथ यूएस कोर्ट ने बताया है कि हमारे यहाँ की सरकारें, सरकारी कर्मचारियों, ब्यूरोक्रेट्स इसमें इन्वॉल्व है। तो ये तो करप्शन एक्ट हमारे देश का जो कानून है उसके बिल्कुल खिलाफ है। तो एमईए क्लीन चिट कैसे दे रहा है कि ये प्राइवेट एंटिटी और यूएस गवर्नमेंट का है, जबकि हमारे देश की ऑफिशियल्स इसमें ब्राइब टेकिंग के आरोप में उसकी जांच होना चाहिए। इसलिए बहुत ही आपत्तिजनक है और एक प्रकार एमईए सरकार की इस नीति को दोहराने की प्रयास कर रहे हैं कि ये क्या है इसमें, ये तो पर्सनल मामला है। अरे आपकी सरकार की, आपकी सरकारें इन्वॉल्व हैं, आपकी ऑफिशियल्स इन्वॉल्व हैं। किसने घूस लिया, किसने ब्राइब्स ली? कैसे आपका सेंट्रल सोलर कॉरपोरेशन ने ऐसे परचेस अग्रीमेंट्स को बनाया? ये तो सरकार को जांच करनी चाहिए, सरकार पर इस पर बहस करवाना चाहिए पार्लियामेंट में। तो ये पूरे तौर पर एक कवर अप है और एमईए का ये बयान उस कवर अप को दोबारा दर्शाती है।